जी असी परिवार को मेरा सादर सेवा जुहार मेरा नाम रिदू पंद्राम है और मैं 36 गड़ के गोरेला पेंडरा मरवाही जिले से हूँ मैं एक्रिसक परिवार से हूँ और मेरा व्यासाइव एक्रिसी है मैं उम्मीद करती हूँ कि इस कोरोना महमारी के दौरान आप सब आपको और हम सबको मिलकर करना होगा क्योंकि जो ग्रामिड जन जीवन जो अस व्यस्त जो हो चुका है तो उसे जानने के लिए समझने के लिए कि आप अपने जीवन को किस तरह से पुना संचालित कर रहे हैं आप अपनी रोजगार की विवस्थाएं कैसे कर रहे हैं यह समीन के नीचे कौन कौन से खनिस संपदाएं हैं और जब एक समुदाय वस्थापित होता है तो वहां से उसकी संस्कृति उसकी परंपरा और भासा सब समाथ हो जाती तो निश्यत रूप से यह आपके अस्तित्व को बचाने की एक जो लड़ाई है जो काफी समय पहले से च पर लोगों के ऊपर था कि आप उस चीज को कैसे अपने आप में आत्मसार करते हैं आज के दिनांग पे इतने सारे मूल निवासी संगठन बन चुके हैं सबकी अलग-अलग विचार धारा हैं हो गई हैं कि हम लोग इतने तितर-बितर हो गए हैं कि हम लोग संगठित नहीं हो जाते हैं और मुझे लगता है कि आपकी आवाज सुनने के लिए यहां पर कोई नहीं है सरकार में कोई नहीं है तो इससे बहतर है कि हम अपने गाओं में जहां पर हम ग्रामिट परवेश में जहां जीवा नियापन हम लोग कर रहे हैं वहां पर रहा कर हम अपने लोगों को संगठित करने का प्रयास करें अपने गाहों को आर्थिक रूप से स्वालंबी बनाने का प्रयास करें यही एक रास्ता है और जो हम अपने संस्कृति परंपरा और भासा को सुरक्षित कर पाएंगे और GSU के जितने भी सदस हैं उनसे मैं कहना चाहूंगी कि जब भी आपको यापन सौपते हैं सरकार के नाम पे तो आप उसमें एक बात जरूर रखिए कि जो हमारी जो प्रात्मिक सिक्षा हैं हो हमारे ट्राइबल लैंग्विज में शुरू होनी चाहिए और खास तोर पे जो अनुसूची छेतर हैं वहाँ पर ताकि हम अपने भासा को सुरक्षित रख पाएं आने वाले समय के लिए अभी जिस तरह से देश के जो हालात हैं CA हो गया वहां से लेकर अभी तक जो भी चीज़े देख रहे हैं अभी नया आया है इंडिया वर्सिस भारत तो आप अनुमान लगाए कि आप आने वाले समय में हम अपने जो आने वाली जो पीड़ी हैं उनको कैसा भाविस से देने चाहिए और मैं तो यही कहना चाहूंगी कि जो आपको अस्विकार कर रहा है वो कोई बहुत नामचीन इनसान नहीं है और नहीं वो कोई बहुत ताकतवर है या आप से बहुत ज्यादा काबिल है लेकिन वो अधिकार संपन है और बजार का खिलाड़ी है और वो आपको या पिर आप वो बजार खड़ रखने में वह सामर्थ रखते हैं तो इसलिए मैं चाहूंगी कि आप वो बजार खड़ रखने का सामर्थ रखिए या तो आप अधिकार संपने बनेये तभी इस देस में आप का जो समुदा है या हमारा जो समुदा है वो एक पहचान बना पाएगा और मैं निस्जित रुप्स यही कहना चाहूंगी कि हम प्रक्रती के साथ साथ मानाउता को भी ना भूलें आज जिस तरह से सोशल मीडिया पर वाते होती हैं लड़ाई होते हैं जगड़े होते हैं तो आप इन सब चीजों को परे रख कर एक बहतर समात बहतर रास्त के निर्माड के बारे में सोचे आने वाली पीड़ी के बारे में सोचे बहतर भविस के बारे में सोचे और जो चीजें आपके काम की नहीं हैं उन चीजों पर बिल्कुल ध्यान ना दे और अच्छा काम करें बस सोचल मेडिया के माध्यम से ये जो छोटी सी बात है मैं आप सब लोगों के बीच रखना चाहा रही थी जीएस्व वरिवार के आगरह पर निश्चित रूप से जब हम हमारा कभी कुरोना के बाद कोई अधिवेशन होगा तो हम बहुत सारे विश्यों पर चर्चा करेंग और उन विश्यों पर आगे कार करने का प्रयास करेंगे जैसेवा जैजवार